चलो अब कपड़े उतारो।
क्या हुआ?
अरे कुछ नहीं, वो पता नहीं मुझे क्यों अजीब अजीब सा फील हो रहा है।
अजीब अजीब सा? कैसा?
अरे नहीं, मुझे नहीं करना, मैं जा रहा हूँ।
अरे नहीं नहीं, कहाँ जा रहे हो? देखो कहीं मत जाओ, ये सब करो मेरे साथ। मुझे ना पैसों की बहुत ज़रूरत है, प्लीज़ समझो बात को।
तुम्हें पैसों की ज़रूरत है? वो क्या है ना, मेरा मूड नहीं है यार अभी।
क्यों नहीं है तुम्हारा मूड?
पता नहीं क्यों मुझे। ये लो पैसे लो, ये पकड़ो पैसे पूरे, और तुम अपना काम निकालो, मैं भी आता हूँ पाँच मिनट के बाद।
अरे रुको तो।
अरे क्या हुआ, इतनी जल्दी कैसे आ गया?
अरे यार पता नहीं मुझे कैसा कैसा फील हो रहा है।
मतलब?
यार एक बात बताऊँ, इस लड़की में से तो ऐसी स्मेल आ रही है जैसे मेरी पत्नी में से आती है।
पत्नी में से? अरे ये क्या बोल रहा है तू?
हाँ यार। यार वही खुशबू है। तू इसे जानता है कौन है?
नहीं मैं नहीं जानता, मेरे तो पहली बार मिली है।
पर इसने मास्क क्यों लगा रखा है?
इसने कहा था मैं मास्क लगा कर रखूंगी अपने फेस पर।
यार चल ठीक है बात तो, पर ये मैं कंफ्यूजन दूर कैसे करूं? और मैंने यार उसको पैसे भी दे दिए।
पैसे?
यार एक काम कर मेरा, वो तुमने एक बार बिना मास्क में दिखा दे इसे मुझे।
बिना मास्क में? पता नहीं वो मास्क हटाई या नहीं।
चल देखते ट्राई करके।
चल।
तुम?
अरे भाभी जी तुम?
अरे तू ये गंदा काम करती है? मुझे तो पहले से शक था ये जरूर ये गंदा काम करती है।
अरे
तुझे शर्म नहीं आती है काम करते हुए?
शर्म?
और तुझे ऐसी क्या मजबूरी थी पचास हजार रुपए की?
बोलो भाभी जी क्या मजबूरी थी?
शर्म मुझे नहीं, शर्म इन्हें आनी चाहिए।
मुझे? मुझे क्यों? कमी नहीं, मतलब ये जिस्म का काम कर रही है तू और शर्म मुझे आ गई, और पचास हजार रुपए लेकर तू ये सब कराती है लोगों से?
नहीं, मैं नहीं कराती, मैं तो बस ये देखना चाहती थी ये पचास हजार तुम कहाँ लेकर जाते हो, और मुझे तुम्हारा ये सच जानना था, इसलिए मैं यहाँ आई हूँ।
ज्यादा नौटंकी मत कर, सच बता, तू ये काम करती है ना?
मैं ये काम नहीं करती, मैं तो बस ये देखना चाहती थी कि तुम ये सब करते हो या नहीं। मुझे तो विश्वास ही नहीं हो रहा था, इसलिए मुझे मजबूरन यहाँ आना पड़ा था। और हाँ सुनो, मैं तुम्हारे साथ नहीं रहना चाहती, मुझे अभी इसी वक्त डिवोर्स चाहिए। मैं ऐसे अय्याश आदमी के साथ नहीं रह सकती जो लड़कियों के साथ अय्याशी करता हो। ये पकड़ो पैसे, जा रही हूँ मैं।
अरे सुनो तो, वो क्या है ना यार, मुझे अपनी गलती का एहसास हो गया तुझे इस हालत में देख के। मैंने तो ये कभी सोचा ही ना था कि तुम्हें इतना बुरा लगता होगा। और ये मैं पैसे, यार कितना पैसा बर्बाद कर दिया मैंने जरा से मज़े के चक्कर में। मुझे माफ़ कर दो, आज के बाद ऐसी कोई गलती नहीं होगी, तुम्हें कोई शिकायत का मौका नहीं मिलेगा। मैं तुमसे वादा करता हूँ। डिवोर्स के बारे में मत बोलो, क्या जवाब दूंगा घर वालों को मैं, क्या बोलूँगा उनसे? मेरे पास तो बोलने के लिए कोई शब्द ही नहीं है। प्लीज़ बस एक बार माफ़ कर दो।
अब बहुत वक्त हो चुका है, माफ़ी के लायक नहीं हो तुम।
अरे इसमें देर की क्या बात है, अगर तुम चाहो तो माफ़ कर सकती हो, और मैं तुम्हारा पति हूँ, गैर थोड़ी ना हूँ। मैंने अपनी गलती मान ली, आज के बाद मैं ऐसा कोई काम नहीं करूँगा। देखो गलती तो हो ही जाती है इंसान से, और तुम भी तो ये सब करना आई थी, अगर मैं तुम पे इल्ज़ाम लगा दूँ तो?
मैं ये सब तुम्हारी वजह से करने आई थी, मुझे कोई शौक नहीं है ये सब करने का। और मैं तुम्हारे साथ कैसे रह सकती हूँ? तुम्हारा एक गंदा चेहरा मुझे याद आया करेगा।
अरे यार बोल तो दिया सॉरी, और ज़रा सोचो यार सोसाइटी वाले कितनी इज्जत करते हैं हमारी, अगर उन्हें पता चलेगा इसकी पत्नी ने डिवोर्स ले लिया तो पूछेंगे तो क्या बोलूँगा उनसे मैं, मैं ये गंदा काम करता था। देखो बात को यहीं रफा दफा कर लो और अपने बारे में सोचो। अब तुम भी तो किसी से शादी करोगी, क्या पता वो और भी ज़्यादा हराई मिल जाए। अब गलती का तुम्हें एहसास हो गया, मैं ऐसी गलती कभी नहीं करूँगा, प्लीज़ एक बार माफ़ कर दो, आइंदा कोई गलती ऐसी नहीं होगी।
चलो ठीक है, मैं तुम्हें माफ़ कर देती हूँ, लेकिन मुझे लगता नहीं तुम सुधरोगे, क्योंकि जब कोई मर्द गलत करता है ना तो उसका वापस लौटना बहुत मुश्किल होता है। फिर भी एक चांस देती हूँ मैं तुम्हें सुधरने का, लेकिन उसके बाद भी नहीं सुधरे ना, बोलूँगी नहीं, चली जाऊंगी।
तुम उसकी चिंता मत करो, मैं तुम्हें आज के बाद शिकायत का मौका नहीं दूंगा। और मुझे गलती का एहसास हो चुका है, मैंने कितना पैसा बर्बाद कर दिया, मैंने कमाया था, आज मुझे इस बात का अफसोस है कि मैंने पैसा लुटाया क्यों। तुम चिंता मत करो, और हाँ तुमने जो किया वो सही किया। ये मुझे नसीहत देने का इससे अच्छा कोई और रास्ता नहीं होता। मुझे एहसास हो गया। चलो अब घर।